फ्रेंड्स, मैं फिजियोथेरेपिस्ट डॉक्टर हेमलता, नमस्कार। जून PHYSIOTHERAPY चैनल में आपका स्वागत है। डिस्क की प्रॉब्लम, नस का दबना, सियाटिका या पैर में दर्द जाना या स्लिप डिस्क हो जाना या डिस्क बल्ज होना या डिस्क हर्निएटेड होना,
इस तरह के कॉमनली डेली सुनाई देने वाले भारी भरकम नामों ने आजकल आम आदमी की लाइफ को अनईजी कर दिया है, यानी काफ़ी परेशान करके रख दिया है। गर्दन दर्द, हाथों में दर्द, सुन्नपन, झंझनाहट या फिर कमर दर्द के साथ साथ लेग्स में घुटने, टखने या पंजे तक जाता दर्द, सुन्नपन, झंझनाहट, ये आज आम आदमी की लाइफ में काफ़ी कॉमन बातें हो गई हैं। इन प्रॉब्लम्स से रिलेटेड हम कई वीडियोस अपलोड कर चुके हैं जिसमें इन प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन दिया गया है ताकि आप इन प्रॉब्लम्स से छुटकारा पाकर अपनी लाइफ को इजी कर सकें।
फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे मैनुअल लेग ट्रैक्शन के बारे में, जो लेग पेन के लिए आप अपने घर में खुद अपने पेशेंट को दे सकते हैं, या अगर आप खुद कमर दर्द और लेग में जा रहे दर्द से परेशान हैं तो अपने घर वालों की मदद से घर में ही ले सकते हैं। आपके फिजियोथेरेपिस्ट आपको आसानी से इसे आपके घर वालों को सिखा सकते हैं, या फिर आप इसी वीडियो के माध्यम से काफ़ी इजीली इस ट्रैक्शन के तरीके को सीख सकते हैं। आप घर में इजीली अवेलेबल सामान से ही इस ट्रैक्शन किट को तैयार कर सकते हैं। वैसे मार्केट में रेडीमेड किट भी स्किन लेग ट्रैक्शन के नाम से मेडिकल या सर्जिकल शॉप पर इजीली मिल जाते हैं। फ्रेंड्स, आपको ये होममेड किट बनाने की ज़रूरत पड़ेगी। एक दो से ढाई मीटर बेल्ट या फिर आप चुन्नी भी ले सकते हैं, एक क्रैप बैंडेज, एक होममेड राउंड पिलो, एक four to five K G weight जो आप किसी बैग में इस तरह से टाई कर सकते हैं। इस, इस तरह से बैग में आप दो ब्रिक्स इकट्ठी करके रख सकते हैं या फिर सैंड भी आप तोल कर इस बैग में भर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं कि यह लेग ट्रैक्शन किस तरह से दिया जाए।
इसके लिए आपने बेल्ट को फुल लेंथ में खोलना है, इस तरह से कि बेल्ट डबल होकर ऊपर पेशेंट के घुटने से ऊपर चली जाए। देखिए इस तरह से पूरा आप लेंथ में बेल्ट को खोल लीजिए और इसके लिए आपको मैंने बताया कि आप चुन्नी भी ले सकते हैं। इस तरह से तलवे के बीच में आपने बेल्ट को रखकर पेशेंट के दोनों हाथों में पकड़ाना है। अगर बेल्ट छोटी पड़ती है या फिर पेशेंट पकड़ने की स्थिति में नहीं है तो आप किसी तीसरे बंदे की हेल्प आप इसके लिए ले सकते हैं।
टखने के पास से होते हुए ये बेल्ट जाएगी, दोनों साइडों में रहेगी पैर के। और इस तरह से आपने जो वो क्रैप बैंडेज थी उससे पैर को इस तरह से लपेटते हुए घुटने के ऊपर तक चले जाना है। अगर इस बेल्ट के बीच में किसी तरह की कोई नोड आती है या कुछ भी इस तरह का आता है तो उसको दबाना नहीं है, अदरवाइज़ पेशेंट को वो चुभेगी। क्रैप बैंडेज को घुटने के ऊपर तक बेल्ट के ऊपर लपेटना है। फिर बची हुई बेल्ट को वापस इस तरह से फोल्ड करते हुए आना है। एक क्रॉस बनाना है बेल्ट का, राइट साइड की बेल्ट लेफ्ट में, लेफ्ट साइड की बेल्ट राइट में, और उसके ऊपर से इस तरह से उस क्रैप बैंडेज को बांधते हुए आना है। और फिर भी बेल्ट अगर बड़ी रह जाए तो एक उल्टा फोल्ड बेल्ट को देना है ताकि किसी भी तरह से बेल्ट नीचे की तरफ खिसके नहीं, नीचे की तरफ खींचे नहीं। फिर आपने जो वेट का किट बनाया था, जो थैला बनाया था, इस तरह से बैग तैयार किया था, उसके ऊपर वाले हिस्से को किसी रोप के साथ यानी कि रस्सी के साथ इस तरह से बांधें और फिर उसको जो तलवे वाला हिस्सा है उसके साथ इस तरह से टाई कर दें। ये वेट बीच में बंधना चाहिए, तलवे के नीचे, इस तरह से, ए ऐसे खींचते हुए आपने नीचे की तरफ इस वेट को लटका देना है, नीचे ज़मीन की तरफ छोड़ देना है। फिर हमने टावल की हेल्प से जो पिलो बनाए थे या राउंड होममेड पिलो बनाए थे उसको एक पैर के नीचे इस तरह से रख देना है, जैसे ये पिंक कलर का राउंड पिलो हमने पैर के नीचे रखा और दूसरे पिलो को आपने नीचे जो रस्सी लटकाई थी उसके नीचे रखना है ताकि वो रस्सी नीचे की तरफ बेल्ट को ना खींच ले। और इस तरह से टखने से पकड़ते हुए पैर को नीचे की तरफ खींचना है। पेशेंट ने अपने हाथों से ऊपर बेड को टाइटली पकड़ना है।
और इस तरह से पेशेंट की टॉलरेंस के अकॉर्डिंग टेन मिनट से स्टार्ट करके हाफ एन आवर तक इस Traction को छोड़ना है।
फ्रेंड्स, ये थे हमारे कुछ छोटे-छोटे से एफर्ट्स बैक पेन को अवॉइड करने के लिए, और अगर बैक पेन है तो वो फर्दर इंक्रीज ना हो, आपकी डिस्क को फर्दर डैमेज ना करे, आपकी नसों के ऊपर दबाव ना बनाए, और अगर दबाव बना हुआ है तो उनको हटाने में आपकी मदद कर सके। फ्रेंड्स, अगर फिर भी आपके कुछ क्वेश्चंस हों, किसी तरह की कोई बैठने उठने या खड़े होने में आपको किसी तरह की कोई दिक्कत महसूस होती है, आपका रेडिएटिंग पेन बढ़ता है, तो आप हमसे कमेंट्स के माध्यम से डिस्कस कर सकते हैं। हम आपके कमेंट्स के रिप्लाई ज़रूर करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, ताकि आपकी सोसाइटी में बैक पेन की जो ये प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है, आप उसको रोकने में या आप उसको कंट्रोल करने में या उन लोगों को इस वर्स्ट सिचुएशन से बचाने में उनकी मदद कर सकें। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हों तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching this channel.